Hello friends, welcome back to our YouTube channel Arora builders and constructions. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। जो आज की प्रॉपर्टी आपके लिए लेकर आई हूँ, बहुत ही प्यारा फ्लैट लेके आई हूँ, थ्री बी एच के पचहत्तर गज लिफ्ट विद कार पार्किंग। उसी के साथ साथ इसकी जो पार्किंग होने वाली है बहुत ही नया कॉन्सेप्ट रहेगा, बहुत ही एलिगेंट कॉन्सेप्ट होने वाला है। बेसिकली हमारी ये दो सौ गज की साइड होने वाली है। इसके अंदर हमारे थ्री थ्री बी एच के और टू बी एच के रहने वाला है। इसकी डिटेल वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम एक मिनट का टीजर देख कर आते हैं। तो अब हम आगे हमारे फ्लैट में, बेसिकली हमारी दो सौ गज की ये साइड रहने वाली है। इसके अंदर मेरे पास टू बी एच के और थ्री बी एच के दोनों के ऑप्शंस हैं, जिसमें आपको सेमी फर्निश भी मिल जाएगा और फुली फर्निश भी मिल जाएगा। जो इस टाइम हम शूट कर रहे हैं वो सेमी फर्निश का कर रहे हैं, लेकिन आपके पास सेकेंड ऑप्शन भी रहेगा फुली फर्निश का। उसके अंदर हमारा दो लाख रुपए का डिफरेंस आएगा सेमी में और फुली में। वीडियो के एंड में मैं आपको इसका प्राइस भी रिवील करूंगी कि हमारा इस फ्लैट का प्राइस एक्चुअल रहने क्या वाला है। लिफ्ट विद कार पार्किंग पचहत्तर गज। अगर बात करें लोकेशन की तो लोकेशन इसकी रहने वाली है Vani Vihar. नियर बाय इसके हमारे बहुत कुछ रहने वाला है। मेन मार्केट रहेगी जो हमारी Uttam Nagar की मेन मार्केट है, आर एस माज रोड मार्केट, बिल्कुल यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस पे है। नियर बाय इसके मेट्रो स्टेशन रहने वाला है Uttam Nagar East metro station. वैसे इसके पास हमारे दो मेट्रो स्टेशन रहेंगे, उत्तम नगर वेस्ट और Uttam nagar East. हमारे लेफ्ट में रहेगा उत्तम नगर वेस्ट और राइट हैंड साइड पे रहेगा Uttam nagar East. उसके अलावा हॉस्पिटल्स, इंस्टीट्यूट, हाइपर स्टोर्स हो गए, आकाश हो गया, वो भी यहाँ से नियर बाय है। और बैक साइड पे अगर हम जाएंगे तो हम यहाँ से easily hardly five to seven minute का डिस्टेंस है यहाँ से हमारा द्वारका सेक्टर थ्री का।
तो मतलब मल्टीपल चीज़ें हमें Uttam Nagar एक ही जगह मिलने वाली हैं। अगर हमें कोई ब्रांडेड शोरूम्स चाहिए, चाहे वो हमारे क्लोथ्स के हों, फुटवेयर्स के हों या कोई हमें फूड से रिलेटेड हो, एक एक चीज़ आपको अवेलेबल मिलने वाली है इसी Uttam Nagar में। चार मेट्रो स्टेशन बेसिकली हमारे Uttam Nagar में हैं, जो कि हमारे हार्डली मतलब मतलब दो दो से तीन मिनट के डिस्टेंस पे रहने वाले हैं। Uttam nagar East, वेस्ट, Nawada और Dwarka Mor, चारों लोकेशंस पे हमारे पास प्रॉपर्टी अवेलेबल है वन बी एच के से लेके फोर बी एच के तक की। अब हम स्टार्ट करते हैं एक बार हमारे फ्लैट का टूर। इस टाइम मैं खड़ी हूँ हमारे लिविंग एरिया में। बहुत ही एलिगेंट रहने वाला है हमारा लिविंग एरिया। प्रॉपर मैं आपको स्पेस समझा देती हूँ। इसके अंदर एल कॉर्नर का प्रॉपर हमारा इसमें सोफा सेट आ जाएगा। इजीली हम नाइन सीटर इलेवन सीटर यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। बीच में हमारा सेंटर टेबल रहेगा, दो हमारे इजीली यहाँ पे पफीज भी आ सकते हैं। कोई एक्स्ट्रा में आप अपना टेबल रखना चाहो, साइड टेबल, वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। इतना अच्छा स्पेस इसके अंदर है। फ्रंट में एल ई डी पैनल रहेगा, नीचे प्रॉपर आपको ड्रॉज दिए गए हैं। कोई बुक्स, गैजेट्स वगैरह, कोई शोपीसेस आप लगाना चाहो इजीली आप वो भी लगा सकते हो। वॉल पे आप इजीली हैंग कर पाओगे अपना एल ई डी पैनल, जितना भी बड़ा एल ई डी हो इजीली इस पे हैंग हो जाएगा। बात करें ए सी की डक्टिंग की, तो ए सी की डक्टिंग हमारी जो रहेगी वो हमारा स्प्लिट ए सी का प्रोविजन रहेगा, जो हमारा इस साइड रहने वाला है। एक बार हम नजर मारते हैं हमारी फॉल सीलिंग पे। जो हमारे फैंस हैं वो सारे ब्रांडेड फिटिंग है, टू इयर्स वारंटी के साथ। बात करें शैंडलियर की, तो थ्री शेडेड में हमारा शैंडलियर रहने वाला है, आप देख सकते हैं बहुत ही एलिगेंट रहेगा और मल्टीपल चीज़ों से यूज़ किया गया हमारा फॉल सीलिंग पे भी, cob light, strip light, louver fittings, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर जिनको यूज़ करके बहुत ही एलिगेंट कॉन्सेप्ट बनाया गया हमारी फॉल सीलिंग का भी। आप इस पे देख सकते हैं कितने एलिगेंट शोपीसेस लगा के दिए गए हैं। वॉल को भी डिफरेंट तरीके से डिज़ाइन किया गया है, मल्टीपल चीज़ों में वॉल का भी इसमें यूज़ किया गया है। तो ये तो था हमारा लिविंग एरिया। अब हम चलते हैं हमारी ओपन में मॉडुलर किचन की ओर, जो कि हमारी डुअल शेड में रहने वाली है। इसमें हमारा ब्लैक एंड क्रीम कलर का कॉम्बिनेशन रहेगा। आप देख सकते हैं कितना एलिगेंट रहने वाला है। जो हमारा स्पेस है हमारी किचन का, वो बेसिकली हमारा फोर बी एच के वाला स्पेस रखा है हमने हमारे इस थ्री बी एच के के फ्लैट में। सेपरेटली इस साइड रहेगा हमारा फ्रिज का प्रोविजन प्रॉपर स्विच बोर्ड के साथ। बात करें वैनिटी की, तो इस साइड प्रॉपर हमारी वैनिटी रहने वाली है। इसमें हम अपनी क्रॉकरी रखना चाहे, अपना कोई राशन का सामान रखना चाहे, ईजिली हम इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। प्रॉपर सेंसर वाली हमारी चिमनी रहने वाली है टू इयर्स वारंटी के साथ। और हमारे जो ड्रॉर्स हैं उसमें भी बहुत अच्छा स्पेस है, हम इजीली अपना बहुत मटेरियल किचन का इसमें रख सकते हैं। सारे जितने भी ड्रॉर्स हैं सारे हमारे हाइड्रोलिक रहने वाले हैं। इसमें भी डिफरेंट कॉन्सेप्ट यूज़ किया है इस बार कोई मिरर का ना यूज़ करके ट्रांसपेरेंट आप देख सकते हैं डिफरेंट तरीके से इसमें क्रॉकरी के लिए भी कॉलम दिया गया है, चाहे आप इस साइड रखो या आप इधर रख सकते हो। और भी जितना भी आपका किचन का मटेरियल है वो सारा इजीली इसमें इंस्टॉल हो जाएगा। बात करें आर ओ की फिटिंग की, तो आर ओ हमारा इस साइड रहेगा प्रॉपर, उसकी भी आपको इस साइड फिटिंग दी गई है। जितनी भी सैनिटरी है सारी ब्रांडेड फिटिंग है, टू इयर्स वारंटी के साथ। प्रॉपर माइक्रोवेव के लिए स्विच बोर्ड दिया गया है अलग से, कोई एयर फ्रायर लगाना हो आपने, मतलब किचन में बेसिकली जितनी भी रिक्वायरमेंट हमें रहती है वो एक एक रिक्वायरमेंट आपकी फुलफिल होगी हमारी इस वाली किचन में। तो ये तो था हमारा लिविंग एरिया और हमारी किचन। अब हम चलते हैं हमारे फर्स्ट बेडरूम की ओर, जो कि हमारा मास्टर बेडरूम रहने वाला है। बेसिकली जब आप फ्लैट को लाइव विजिट करोगे ना, मतलब ये पचहत्तर गज का थ्री बी एच के है, लेकिन आपको ईजिली लगेगा कि ये नब्बे गज का थ्री बी एच के है, ये इतना स्पेशियस होने वाला है। इस साइड भी प्रॉपर एक बार हम देखते हैं हमारा स्पेस, बहुत अच्छा स्पेस है हमारे इस बेडरूम में भी। इस साइड हमारा प्रॉपर किंग साइज का बेड आ जाएगा, साइड में हम अपने साइड टेबल्स लगा सकते हैं। फ्रंट में प्रॉपर एल ई डी पैनल लगा के दिया गया आपको, जितना भी बड़ा एल ई डी हो इजीली इस पे हैंग हो जाएगा। शोपीसेस आइटम्स होगी, प्रॉपर आपको एक एक चीज़ लगा के दी जाएगी। इस साइड रहेगी हमारी ए सी की डक्टिंग, जो कि हमारा स्प्लिट ए सी का प्रोविजन रहने वाला है। एक बार नज़र मारते हैं हमारी फॉल सीलिंग पे, मतलब बेडरूम्स में, लिविंग एरिया में, किचन में, सब में आपको डिफरेंट डिफरेंट फॉल सीलिंग्स मिलेंगी। यहीं से होते हुए चलते हैं अपने नेक्स्ट बेडरूम की ओर, जो कि हमारा सेकंड मास्टर बेडरूम रहने वाला है अपने लिविंग एरिया से होते हुए। बेसिकली हमारी ये फ्रंट साइड की प्रॉपर्टी है, इसमें हमारा ये बालकनी वाला फ्लोर है, ठीक है। अब हम आगे हमारे सेकंड बेडरूम में, इसमें भी बहुत अच्छा स्पेस है। इस साइड प्रॉपर हमारा किंग साइज का बेड आ जाएगा, साइड टेबल्स आ जाएंगे। इस वाले बेडरूम में हमारी ह्यूज में up to roof proper wardrobes रहेंगी, जो कि बहुत ही स्पेशियस होने वाली है। इसमें कुछ हैंगिंग सिस्टम भी आप वैसे तय करके रखना चाहो वो भी रख सकते हो। सेपरेटली इस साइड कॉलम दिया गया है, आप अपना इसमें कुछ भी मटेरियल रख सकते हो, कुछ बैग्स वगैरह रखना चाहो। आजकल लेडीज़ को होता है कि सेपरेटली हमने बैग्स भी रखने हैं, कोई वॉच का बॉक्स हो, मतलब जो भी वुमेन से रिलेटेड सामान होगा वो ईजिली आप इसमें रख सकते हो। इस साइड हमारा ड्रेसिंग एरिया रहने वाला है, प्रॉपर बहुत ही स्पेशियस रहेगा। इसमें प्रॉपर ड्रॉर्स रहने वाले हैं, नीचे भी स्पेस है ईजिली। इस साइड हमारा प्रॉपर ड्रेसिंग एरिया रहने वाला है। इस साइड प्रॉपर आपको विंडो लगा के दी गई है। जितनी भी इसमें विंडोज और डोर हैं सारा यू पी वी सी डोर का यूज़ किया गया है। इसके अंदर साउंड प्रूफ रहते हैं और क्वालिटी पर्पस से भी बहुत अच्छे रहते हैं। प्रॉपर मतलब वेंटिलेशन से तो इस फ्लैट में हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। साइड में भी आप देख सकते हैं कितनी एलिगेंट कॉन्सेप्ट स्ट्रिप लाइट का यूज़ किया गया है। प्रॉपर इसमें शो पीसेस लगा के दिए गए हैं आपको। इस साइड भी हमारा रहेगा। उसके अलावा भी इस बेडरूम में इतना स्पेस है कि अगर आप इसमें अपना कुछ एक्स्ट्रा भी रखना चाहो तो वो ईजिली आप इसमें रख सकते हो। कर्टन्स वगैरह सब आपको लगा के दिए गए हैं कॉम्बिनेशन के हिसाब से।
थर्ड बेडरूम की ओर चलते हैं, जो कि हमारा बालकनी वाला फ्लोर होने वाला है। वॉशरूम और बालकनी दोनों से हमारा ये कनेक्टेड रहेगा। इसमें भी सबसे पहले हम देखते हैं स्पेस, कितना अच्छा स्पेस होने वाला है हमारे इस थर्ड बेडरूम में। अप टू रूफ प्रॉपर इसमें हमारी वार्डरोब्स रहेंगी, जो कि हमारी स्लाइडिंग डोर्स वाली रहेंगी। मतलब क्वालिटी के हिसाब से अगर आप इस फ्लैट को लाइव विजिट करोगे ना तो आप देखोगे कि एक एक चीज़ इसमें क्वालिटी वाली यूज़ की गई है और एकदम फाइन रहने वाली है। एक बार हम वॉशरूम देखते हैं हमारा कितना एलिगेंट रहने वाला है। इसमें टाइल्स बहुत डिफरेंट तरीके की इस बार यूज़ की गई हैं। ग्रे कलर का इसमें हमारा कॉम्बिनेशन रहेगा, ग्रे एंड वाइट का। प्रॉपर अप टू रूफ रहेंगी, गीजर की फिटिंग इस साइड रहेगी, वॉल हैंगिंग प्रॉपर सीट रहेगी। बात करें वेंटिलेशन की तो इस साइड प्रॉपर एग्जॉस्ट की फिटिंग होने वाली है। शार हो गया, जितनी भी सैनिटरी है सारी ब्रांडेड फिटिंग है, टू इयर्स वारंटी के साथ। इसी के साथ हमारी बालकनी होने वाली है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक एक चीज़ इसमें हमारी यू पी वी सी का यूज़ किया गया है। प्रॉपर हमारा इसमें यू पी वी सी डोर रहने वाला है, आप देख सकते हैं। ये फ्रंट साइड की हमारी बालकनी रहेगी। जो इसकी फ्रंट साइड की रोड है वो हमारी बीस फुट की रहने वाली है। एक बार हम नज़र मारते हैं हमारी रोड पे, जो हमारी फ्रंट साइड बीस फुट की रहने वाली है। तो ये तो था हमारा proper three B H के का फ्लैट। अब मैं आपको इसमें हमारी पार्किंग और लिफ्ट दिखाती हूँ। और हमने इसमें कुछ न्यू कॉन्सेप्ट किया है हमारी लॉबी में। लॉबी में जाने से पहले मैं आपको हमारा कॉमन वॉशरूम दिखा देती हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस होने वाला है। इसमें भी प्रॉपर अप टू रूफ हमारी टाइल्स रहने वाली है, वॉल हैंगिंग प्रॉपर सिंक रहने वाली है और इस साइड हमारी सीट रहने वाली है। इस साइड प्रॉपर गीजर की फिटिंग हो गई, शावर हो गया, टैप, जितने भी फिटिंग है सारी ब्रांडेड फिटिंग है, टू इयर्स वारंटी के साथ। बहुत ही स्पेशियस होने वाला है हमारा ये कॉमन वॉशरूम। हमारी इसकी लॉबी में भी आप प्रॉपर देख सकते हैं। एक बार आप इस पर फोकस करके दिखाइए। प्रॉपर ये हमारी लिफ्ट वाली लॉबी में रहने वाला है। जो इसकी हमारी स्टेयर्स रहने वाली है उसके भी कॉर्नर्स में प्रॉपर स्ट्रिप लाइट का यूज किया गया है। यहीं से होते हुए लिफ्ट में से होते हुए हम चलते हैं हमारी पार्किंग की ओर। आइए, प्रॉपर इस साइड हमारा लिफ्ट का कॉलम रहेगा। ये हमारा टू बी एच के है जो हमारा बैक साइड का है। इसी के साथ साथ लेफ्ट साइड में भी हमारा टू बी एच के है और फ्रंट में अभी हमने जो थ्री बी एच के का शूट किया है। आइए अब हम आगे हमारी पार्किंग में। बेसिकली जो हमारी पार्किंग है वो प्रॉपर दो सौ गज की रहने वाली है। कार पार्क इजीली आप इसमें कर सकते हो। आप एक आधा अपना बाइक पार्किंग या स्कूटी भी पार्क कर सकते हो, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस वाली पार्किंग में डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। वॉल्स पे आप देख सकते हैं मल्टीपल चीजों से यूज करके प्रॉपर वॉल डिजाइन की गई है। साइड में प्रॉपर हमारे प्लांट्स रहने वाले हैं। और जो इसमें हमारा, मैंने जैसे आपको आपको बताया था, इसमें हमने डोर का कोई यूज नहीं किया, इसमें हमारा सेंसर वाला रहेगा। एक बार आप देख सकते हैं प्रॉपर आप इसको रिमोट कंट्रोल से, जैसे कि आप बाहर आए, आपने अपनी कार अंदर पार्क करनी है तो आप रिमोट से ही खोल के इजिली आप अंदर इसमें एंटर कर सकते हो।